Friends welcome to my channel. दोस्तों मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करें, मेरी वीडियो को like करें। Moratorium से जुड़ी लेटेस्ट न्यूज़ मैं एकदम आपके लिए लाता रहूँगा। दोस्तों अभी आप ये देख रहे हैं तीन बज के चालीस मिनट की न्यूज़ है। दोस्तों ये न्यूज़ आज की है, लाइव मिंट के ई पेपर में न्यूज़ छपी है। आ, इसका डिस्क्रिप्शन मैं न्यूज़ का अपने लिंक में दे दूँगा ताकि आप जाकर इसको पूरा प्रॉपर पढ़ सकें और कोई भी डिटेल्स आपसे मिस ना हो जाए तो उसको आप चेक कर लीजिएगा। दोस्तों ये न्यूज़ इंग्लिश में है, मैं आपको पूरा प्रॉपर इसकी मेन मेन बातें अब आपको हिंदी में रिपीट करके बताता हूँ ताकि आपको पता चले कि इस न्यूज़ का मतलब क्या है। तो दोस्तों बेसिकली इस न्यूज़ की हेडलाइन है opted for EMI moratorium वो you may not be able to transfer your loan. मतलब इसमें ये बोला गया कि अगर आपने अपने पास दिनों में अभी इस Moratorium के पीरियड में अगर आपने अपने लोन पे Moratorium लिया था तो मे बी ऐसा हो सकता है कि आपको आपका जो बीटी है जिसको बैलेंस ट्रांसफ़र बोला जाता है आपके लोन पर वो आपको ना मिले। तो दोस्तों इसमें ये ही इसी बारे में आपको सारी चीज़ें बताई गई कि आप कितनी बड़ी मुसीबत में फंस चुके हैं या शायद फंस गए हैं अगर आपने Moratorium लिया है उसकी वजह से। तो दोस्तों इसमें ये बताया गया, आप देख सकते हैं इसमें ये बोला गया कि अगर आपने Moratorium लिया था अपने लोन पर किसी भी टाइम पे इस पीरियड में पिछले छः महीनों में, तो और उसके बाद जब आप आपका ये Moratorium पीरियड ख़त्म हो जाएगा, मतलब अगस्त के बाद आपका जो Moratorium पीरियड ख़त्म हो जाएगा, तो उसके बाद अगर आप प्लानिंग कर रहे हैं कि आपको अपना जो लोन है इंटरेस्ट उसको कम करने के लिए बैलेंस ट्रांसफ़र करें, तो इसके चांसेस पूरे पूरे हैं कि आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाए और आपका जो बैलेंस ट्रांसफ़र है वो आपका ना हो पाए। तो वो ऐसा क्यों है? तो इसका मतलब ये है दोस्तों, इसमें इसका ये पर्पस बताया गया है कि क्योंकि आपने loan moratorium लिया था, loan Moratorium देखिए आप ये देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है, this is because the lender will assume that borrowers who have opted for the moratorium are experience cash flow issues, so unless they are able to convince the lender that they their cash flow problems have been resolved, it may be difficult to get a balance transfer done. मतलब कि मिस्टर आदिल शेट्टी जो कि सीईओ हैं बैंक बाजार डॉट कॉम के, वो इसका रीज़न बता रहे हैं कि क्यों रिजेक्ट हो जाएगा। देखो दोस्तों इसका मतलब ये है जो इन्होंने कहा है कि क्योंकि आपने Moratorium लिया था, Moratorium लेने का ये मतलब था कि आपके साथ कैश फंड का इशू हुआ था, कैश फ्लो का इशू हुआ था, इसकी वजह से आपने Moratorium लिया था। तो इस बात की आपको श्योरिटी दिलानी पड़ेगी जिस बैंकर से आप लेना चाहते हैं बैलेंस ट्रांसफ़र की अब आपके साथ वो कैश फ्लो का इशू नहीं है, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। अगर आप ये श्योरिटी दे सकते हैं, उसको प्रूव कर सकते हैं, तो डेफिनेटली आपको चांसेस हैं कि आपको Moratorium बैलेंस ट्रांसफ़र मिल जाए, अदरवाइज पूरे पूरे चांसेस है कि आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर ये बताया गया है कि आगे इन्होंने ये बताया कि जनरली Moratorium किन लोगों ने लिया है, तो जनरली Moratorium उन्हीं लोगों ने लिया है जिनके पास कैश फंड का इशू था, जिनको प्रॉपर पैसे नहीं मिल पा रहे थे, वो ईएमआई नहीं पे कर पा रहे थे टाइम की वजह से, कई लोगों की जॉब चली गई थी, कई लोगों की सैलरीज फिफ्टी परसेंट कम कर दी गई थी, तो इसकी वजह से उनको Moratorium ले, लेना पड़ा था। और इसके बाद जब Moratorium ख़त्म हो जाएगा तो हालांकि यहाँ पर यह भी बोला है there is no regulation that bars any customers to go for balance transfer of their existing loan. मतलब कि रूल और कायदा ये भी कहता है कि ऐसा कोई रूल नहीं कि अगर आपने Moratorium लिया है तो आपका बैलेंस ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगा, बट क्योंकि बैंक बैंक ये चीज़ देखता है, हमेशा कैश फ्लो देखता है कि कैश फ्लो कस्टमर का सही है नहीं है, तो ही आपको बैलेंस ट्रांसफ़र बैंक दे पाएगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर ये बताया कि बोरोवर क्या कर सकते हैं जिसकी वजह से आपको बैलेंस ट्रांसफ़र मिलने में ईजी रहे और आपको Moratorium लेने की वजह से जो दिक्कतें हो सकती थी या हुई हैं तो वो बैलेंस ट्रांसफ़र के वक्त आपको ना हो। तो दोस्तों इसमें इन्होंने साफ साफ कहा है कि as the moratorium ends on thirty first August a borrower can apply for the balance transfer after a few months of repaying regular EMI. This will help in proving the repayment capacity of the borrower to the new lender. मतलब इसमें साफ साफ बोला है कि अगर आपका Moratorium इकतीस अगस्त को ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद जो भी आपने लोन ले रखा है जिस बैंक का, उसकी तीन चार पाँच छः ई एम आई टाइम से पे कर दीजिए, ताकि उसके बाद जब बैलेंस ट्रांसफर के लिए अप्लाई करें तो आप उनको दिखा सके कि पहले जो आपके साथ फंड का इशू था वो आपका फंड का इशू सॉल्व हो चुका है और आपने सारी ई एम आई टाइम से पे कर दी है, क्योंकि अब आपको फंड का इशू नहीं चल रहा है। तो जब आप इस चीज़ से करेंगे तो आपके जो बैलेंस ट्रांसफ़र होने के चांसेस हैं वो किसी भी नए लेंडर को देने में आपको दिक्कत नहीं आएगी और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आएगा। मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को subscribe करें, मेरी वीडियो को like करें। कोई भी इशू आप मुझसे ईमेल के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। आज के लिए दोस्तों इतना ही। Thank you so much, bye bye.